जिसमें problem ये है कि वो चल नहीं रहा है। पर दोस्तों ये प्रॉब्लम बहुत ही सारे ceiling fan से हटके है, इसलिए मुझे लगा क्यों ना इस पर एक कंप्लीट video बना दिया जाए। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज्यादा नॉलेज देने वाला है, इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के निशान को भी ऑल पर दबा दें। चलिए दोस्तों, मैंने ceiling fan को ओपन कर लिया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि उसमें प्रॉब्लम जो है वो क्या है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये छोटा वाला ceiling fan है और दोस्तों इसमें ब्लेड जो लगते हैं वो 4 ब्लेड लगते हैं। दोस्तों ये फिलहाल एल्युमिनियम की वाइंडिंग में है और इसकी कॉइलों में क्या प्रॉब्लम है चलिए मैं आपको दिखा देता हूं, क्योंकि ज्यादातर फैन में ये प्रॉब्लम आना एक आम बात है। दोस्तों ये एल्युमिनियम की वाइंडिंग होने की वजह से ही ये प्रॉब्लम ज्यादातर आ जाती है। दोस्तों देखिए, मैं इसकी स्टार्टिंग की कॉइलों को जो है देखिए मैं चेक करता हूं और ये बिल्कुल ठीक बता रहा है। ठीक है, देखिए बिल्कुल ठीक है और इसकी बॉडी पर भी कोई करंट नहीं आ रहा है। ये स्टार्टिंग कॉइलें इसकी ठीक है, लेकिन अगर हम इसकी ये रनिंग कॉइलें चेक करते हैं तो देखिए ये कुछ भी नहीं बताता है। दोस्तों मोटर में करंट आ रहा है लेकिन मोटर घूम नहीं रही है। तो दोस्तों इसकी रनिंग की जो ये कॉइलें हैं यही खराब हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मोटर बिल्कुल भी किधरी से जली हुई नहीं है। दोस्तों ये इसमें प्रॉब्लम कैसे आती है और इसको कैसे रिपेयर करते हैं चलिए हम यही जान लेते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये एल्युमिनियम की वाइंडिंग है और एल्युमिनियम की वाइंडिंग होने की वजह से क्या होता है दोस्तों कि इसमें जहां कनेक्शन होते हैं वहां पर कार्बन आ जाता है। दोस्तों यही प्रॉब्लम इस मोटर में है। इसकी जो रनिंग की कॉइलें हैं, कनेक्शन है, उन पर कार्बन आ गया है। दोस्तों फिलहाल मैं इसकी रनिंग की वायर जो है वो निकाल लेता हूं। देखिए दोस्तों ये इसकी वायर जो है पूरी तरीके से इस पर कार्बन आ गया है और ये बिल्कुल खराब हो गई है। दोस्तों इसी तरह से हम इसकी दूसरी वायर भी देख लेते हैं। देखिए दोस्तों ये भी बिल्कुल अलग है और इसमें भी देखो दोस्तों कितना सारा कार्बन है। बिल्कुल वायर जो है वो काली हो गई है, जिसकी वजह से इसमें करंट नहीं आ रहा है। दोस्तों अब हम क्या करेंगे कि इन वायरों पर जो इंसुलेशन पॉलिश होता है उसको अच्छी तरह से ब्लेड से साफ कर लेते हैं और उसके बाद नई वायर जो है वो इसमें लगा देते हैं। देखिए दोस्तों मैंने इसका पॉलिश अच्छी तरह से साफ कर लिया है। अब इस वायर में हम बड़ी वाली स्लिप को लगा लेते हैं इस तरह से। और दोस्तों इसको लगाने के बाद में हमें इसमें कनेक्शन कर देना है। ठीक है, अब मैं पहले इस वायर पे कनेक्शन कर लेता हूं दोस्तों इस तरह से।
आपको इसमें, क्योंकि ये वायर छोटी है इसलिए बहुत ही सावधानी से करना है आपको, बिल्कुल भी ये इसमें कोई चूक नहीं होनी चाहिए। ये वायर जो है ये नहीं टूटना चाहिए दोस्तों, क्योंकि ये एल्युमिनियम की वायर है, ये काफ़ी हल्की होती है। तो दोस्तों इस तरह से इसको कर दिया है। अब हमें क्या करना है, इस स्लिप को इधर को ले आना है। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया तरीके से कॉइल हो गई है। चलिए इसी तरह से हम ये कॉइल भी बना लेते हैं। देखिए दोस्तों इसका कनेक्शन भी कंप्लीट कर दिया है। अब हमें क्या करना है, ये वायर जो है हमें ऊपर को निकाल लेना है। अब इसमें एक केबल टाई लगा देते हैं ताकि ये बाहर को जो है वायर इसकी ना निकले। इस तरह से इसको टाइट कर देते हैं और फिलहाल इसको काट भी देते हैं। चलिए दोस्तों अब मोटर को चेक करके देख लेते हैं। देखिए दोस्तों ये तो हमारी स्टार्टिंग वाली कॉइलें हैं ही जो कि सही काम कर रही हैं। अब हम इसको रनिंग वाली भी देख लेते हैं। देखिए दोस्तों ये बिल्कुल ठीक हो गई है, अब इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। चलिए हम इसे फिट भी कर लेते हैं। दोस्तों इसको अच्छी तरह से मैंने फिट कर लिया है और इसके कनेक्शन भी कर दिए हैं। चेक कर लेता हूँ सीरीज पर लगाकर। देखिए दोस्तों पंखा बहुत ही बढ़िया चल रहा है और इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के निशान को भी ऑल पर दबा दें। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि और लोगों को भी इसका फायदा मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।